यार मुझे बुरा तब लगता है जब किसी ने beard growth के लिए अपनी थोड़ी ज़्यादा ही पैसा गंवा दिया हो और उसकी बियर्ड आई नहीं हो, ठीक है। यार सबको बुरा लगेगा भाई, इतने पैसे लगा कर हम कम से कम beard growth ऑयल, बहुत से ऐसे चीज़ है जो बियर्ड को ग्रोथ करती है। बहुत से लोग दोस्त हैं जिनके बियर्ड नहीं है, वो लोग इतने पैसे लगा कर फिर भी जो है कि उनको एक अच्छा रिज़ल्ट नहीं मिलता है। तो दोस्तों मैं इस वीडियो में आपको खुद मैं अपना रिज़ल्ट दिखाऊंगा। छः सात महीना पहले दोस्तों मेरे भी एक भी बियर्ड नहीं थे। आप देख रहे हैं इस समय मैंने पूरी क्लीन शेव करा ली है, ठीक है। मैं आपको वीडियो दिखाऊंगा तब आपको विश्वास हो जाएगा। आप यकीन नहीं कर सकते हैं कैसे मेरी इतनी जल्द दाढ़ी आ गई। तो दोस्तों देखिए, अगर आप बियर्ड ग्रो करना चाहते हैं तो दोस्तों आपको सिर्फ minoxidil यूज करना पड़ेगा। और हाँ, minoxidil के साथ साथ आपको दो तीन चीज़ और यूज करना होगा। आपका पैसा बिल्कुल नुकसान नहीं जाएगा, बिल्कुल आपका फ़ायदा होगा और आपकी पूरी घनी बियर्ड आएगी मेरी तरह। तो चलिए दोस्तों, पहले तो मैं आपको विश्वास दिला देता हूँ। ये रहा मेरा कुछ क्लिप, आप इसे ध्यान से देखिए। मैंने इसे डिटेल में मतलब बताया आप लोगों को क्या नहीं करना चाहिए और क्या करना चाहिए। तो चलिए क्लिप देखिए।
दोस्तों अभी मैं इस समय बियर्ड को सेव करा लिया हूँ। लगभग आज बारह तेरह दिन हो चुके हैं और मेरी बियर्ड फिर भी इतनी तेज़ी से ग्रो हो रही है। कुछ लोग कहते हैं कि सेव कराने से आपकी बियर्ड नहीं आती है, ज़्यादातर जो लोग minoxidil लगाते हैं। जी हाँ दोस्तों, हम भी सुने हैं बहुत से लोगों की बियर्ड नहीं आती है, वो भी गायब हो जाती है दो तीन महीने तक, लेकिन ऐसा मेरे साथ नहीं हुआ है। ऐसा क्यों नहीं हुआ है तो चलिए मैं आपको इस वीडियो में बताता हूँ, आपको भी समझ में आ जाएगा और आपकी भी फुल दाढ़ी आएगी।
तो दोस्तों आपने मेरा रिज़ल्ट देखा, बियर्ड शेव कराने के बाद कैसा रहा, एक कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा। और हाँ चलिए मैं अब आपको वीडियो की मेन टॉपिक पर बात करते हैं कि कैसे आप अपने बियर्ड को जो है कि ग्रो नेचुरल तरीके से मतलब ग्रो कर सकते हैं, ठीक है। तो देखिए, आपको तो पहले लापरवाही नहीं करना, minoxidil और उसके साथ कई चीज़ आपको मतलब नहीं मंगाना है, सिर्फ आपको minoxidil, biotin, derma roller. देखिए अगर आपको बियर्ड ग्रो करना है तो आपको एक चीज़ से काम नहीं चलाना है, कम से कम आपको जो है कि derma roller, minoxidil और Biotin आपको ज़रूर रख लेना है। दोस्तों देखिए, इन चारों चीज़ों को अगर एक साथ करेंगे तो बियर्ड को तेज़ी से ग्रो मिलेगी। और मैंने बिल्कुल अपने साथ शुरुआती में ऐसा ही किया था। मैंने सिंगल minoxidil सिर्फ अप्लाई नहीं करता था, मैं Biotin और derma roller वगैरह जो है shampoo मैं इस्तेमाल करता था, तब जाकर मेरी इतनी अच्छी grow beard हुई है। सिर्फ एक महीने में मेरी बियर्ड आ गई थी, ठीक है। फिर उसके बाद मैंने कंटिन्यू जारी रखा छः महीने तक और इस समय मेरे जो हेयर्स हैं दोस्तों मोटे हो चुके हैं और इस समय तो आपको नहीं दिखाई दे रहा है, बिल्कुल टर्मिनल हो चुके हैं दोस्तों।
देखिए, आप minoxidil लगाते हुए आपको एक गलती तो बिल्कुल नहीं करना है, आपको सुखा मतलब घूमने नहीं जाना है, कहीं लगा लीजिए, फिर उसके बाद जब सूख जाएगा तब आप जाइए। और पंखे के सामने बिल्कुल नहीं बैठना है। अगर आप पंखे के सामने बैठेंगे तो आपको पता ही है क्या होगा, क्योंकि जल्द वो सूख जाएगा। minoxidil को दोस्तों सिर्फ नेचुरल तरीके से सुखाना अपने आप, उसके बाद आप कहीं चले जाइए, कोई दिक्कत नहीं है। minoxidil कब आपको लगाना है, कितने टाइम तक लगाना है, देखिए minoxidil अगर आप एक टाइम लगाते तो बेस्ट रिजल्ट है उसके लिए। मतलब दोस्तों minoxidil एक टाइम लगाएंगे तो उतना आपको साइड इफ़ेक्ट नहीं होगा। कोई भी ऐसा minoxidil नहीं है जिसे साइड इफ़ेक्ट ना हो। तो दोस्तों लिमिट एक ऐसा चीज़ है, अगर लिमिट आप पार करेंगे तो आपको दिक्कत होगी ही होगी। मैं एक टाइम लगाता था और ड्राइनेस वगैरह उतने नहीं होते थे। फिर सुबह में दोस्तों देखिए, मैं minoxidil शाम को छः सात बजे लगा लेता था और सुबह होते ही मैंने शैम्पू मैं उससे अपना मुंह धो लेता था अच्छे से। फिर उसके बाद कोकोनट ऑयल भी मैं लगाता था, उस पर थोड़ा ही लगाना है आपको कोकोनट ऑयल, नहीं तो ज़्यादा ऑयली हो जाएगा। ओके, और अपने beard का केयर दोस्तों अच्छे से कीजिए, आपको रिजल्ट हंड्रेड एंड टेन परसेंट मिलेगी। मैंने इस डिस्क्रिप्शन में अपना नंबर दे रखा है, कोई भी अगर दिक्कत होती है तो आप हमसे कॉल के ज़रिए बात कर सकते हैं, मैं आपका पूरी हेल्प करूंगा। तो दोस्तों अगर वीडियो अच्छी लगी तो लाइक कीजिए और चैनल को यार सब्सक्राइब ज़रूर करना। कोई भी क्वेश्चन हो तो आप ज़रूर हमसे संपर्क करें। तो दोस्तों मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।